गन्ने का ठंडा रस कहीं आपको तो ठंडा नहीं कर रहा। नमस्ते साथियों, एक बार फिर से स्वागत है आपका। साथियों, गर्मी के मौसम में हम में से बहुत से लोग गन्ने का रस पीते हैं। छोटे शहरों और गांवों के लोगों का प्रिय पेय होता है गन्ने का रस। गन्ने का रस पीने से कई हमारा शरीर कई रोगों से बचा रहता है। खासकर पीलिया से ग्रस्त लोगों के लिए गन्ने का जूस अमृत के समान है। गन्ने का रस स्वादिष्ट होने के साथ ही शरीर को अंदर से शीतल रखता है। इसमें कई तरह के पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जैसे carbohydrate, calcium, protein, potassium, minerals, iron, magnesium, phosphorus आदि होते हैं। ये सभी पोषक तत्व शरीर को कई तरह से लाभ पहुंचाते हैं, लेकिन ध्यान रखिए, ज्यादा गन्ने का जूस पीने से जहां हमें कई फायदे मिलते हैं, वहीं हमें बहुत सारे नुकसान भी हो सकते हैं। किसी को भी एक दिन में दो गिलास से ज्यादा गन्ने का रस नहीं पीना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो जान लीजिए कि गन्ने का रस ज्यादा पीने से सेहत को क्या नुकसान हो सकते हैं। पहला नुकसान, इससे वजन बढ़ता है। गन्ने के रस में बहुत ज्यादा कैलोरी होती है। यदि आप वजन कम कर रहे हैं तो इसे बिल्कुल न पिएं या बहुत ही कम पिएं। एक गिलास जूस में लगभग 250 कैलोरी और 100 ग्राम शुगर होता है। अच्छा तो यही रहेगा कि गन्ने का जूस पीने से परहेज करें ताकि वजन कंट्रोल में रहे। इसमें ग्लाइसेमिक इंडेक्स कम और ग्लाइसेमिक लोड अधिक होता है। यह शुगर लेवल को प्रभावित कर सकता है। ऐसे में डायबिटीज रोगियों और हाई कोलेस्ट्रॉल वालों को भी इससे परहेज करना ही चाहिए। दूसरा नुकसान, आपका पेट खराब हो सकता है। अगर आप एक दिन में पाँच छह गिलास गन्ने का रस पी लेते हैं तो आपकी हालत खराब हो सकती है। इसमें पोलिकोसनॉल नामक तत्व होता है जो शरीर को नुकसान पहुंचा सकता है। इससे पेट खराब होने के साथ ही उल्टी, दस्त, चक्कर आना, insomnia जैसे खतरे पैदा हो सकते हैं। तीसरा नुकसान, यह खून को पतला करता है। गन्ने का रस ज्यादा पीने से आपके शरीर में दौड़ रहा खून बहुत पतला हो सकता है, क्योंकि इसमें पोलिकोसेनॉल मौजूद होता है जो खून को पतला कर देता है। ऐसे में छिलने, कटने आपका खून बहुत ज्यादा बह सकता है, क्योंकि खून जमने में पोलिकोसेनॉल बाधक होता है। जो लोग खून पतला करने की दवा खा रहे हैं उन्हें तो गन्ने का रस बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए। चौथा नुकसान, आपकी नींद गायब हो सकती है। कुछ अध्ययनों से पता चलता है कि गन्ने के जूस का सेवन आप में अनिद्रा के खतरे को बढ़ा सकती है। गन्ने के रस में पोलिकोसेनॉल पाया जाता है। इस रासायनिक यौगिक का लंबे समय तक सेवन करते रहना नींद विकारों के खतरे को बढ़ा देता है। इसके अलावा एक शोध में पता चलता है कि पोलिकोसानॉल कोलेस्ट्रॉल के उत्पादन को भी कम कर देता, जिससे बैड कोलेस्ट्रॉल के बढ़ने का खतरा हो सकता है।
पांचवा नुकसान, संक्रमण का खतरा बढ़ जाता है। गन्ना बेचने वाले अक्सर गन्ने को धोते भी नहीं हैं और रस निकालने के लिए मशीन में डाल देते हैं। यह अस्वास्थ्यकर प्रक्रिया जूस को मैला बना सकती है। इससे जूस के गिलास में कीटनाशक और बैक्टीरिया मिल जाते हैं और आप बहुत जल्दी बीमार पड़ सकते हैं। तो साथियों, ये थी गन्ने का रस पीने से होने वाले नुकसानों की बात। जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट करके बताइएगा। साथ ही वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक तथा शेयर करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। डिस्क्लेमर, यह वीडियो आपके सामान्य ज्ञान और जागरूकता बढ़ाने के लिए तैयार किया गया है। वीडियो में दी गई जानकारी व सूचना को लेकर BR GK PEDIA किसी तरह का कोई भी दावा नहीं करता है और न ही जिम्मेदारी लेता है। वीडियो में दी गई जानकारी की पुष्टि के लिए किसी स्वास्थ्य विशेषज्ञ या अपने डॉक्टर से परामर्श अवश्य लें। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।